नमस्कार दोस्तों, Baba Ji Homes में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम हैं shivalik Avenue sector एक सौ पच्चीस Mohali में और shivalik Avenue Sunny Enclave के बिल्कुल एडजॉइनिंग है। और साल दो हज़ार सोलह दो हज़ार सत्रह के आसपास shivalik एवेन्यू में जी प्लस थ्री के कंसेप्ट में दस मरला के फ्लोर्स बनाए गए थे थ्री बी एच के। तो ये दस मरला के फ्लोर्स में हम आज एक ग्राउंड फ्लोर का घर देखने जा रहे हैं, जो कि रीसेल में भी है और थोड़ा इस्तेमाल भी किया गया है। और आपको यहाँ पे कई फ्लोर्स नज़र आ जाएंगे जिनमें ऑलरेडी फैमिलीज रह रही हैं। और इन सभी घरों के आगे की तरफ पार्किंग की स्पेस दी गई है। आप देख सकते हैं कि पार्किंग मार्क करके दी गई है, हर फ्लोर के लिए एक एक गाड़ी की पार्किंग की स्पेस दी गई है। और इस एरिया में पक्की मेटल रोड्स भी बनी हुई हैं और बसावट भी पूरी है। तो दोस्तों जो हम ग्राउंड फ्लोर को देखने जा रहे हैं, ये घर रीसेल में भी है और थोड़ा सा यूज़ भी किया गया है। और इस वक्त ये घर बिल्कुल वेकेंट है, बिल्कुल खाली है। तो घर के अंदर जब हम देखेंगे तो कुछ हिस्से में हमें रिपेयर वर्क नज़र आ सकता है इस घर में, जो कि हमें ही अपनी तरफ से करवाना पड़ेगा। दोस्तों आपको घर के साथ दो बालकोनीज मिलती हैं आगे की तरफ, और ये बालकोनी है बेडरूम के साथ कनेक्टेड। जब हम अंदर जाएंगे उस बेडरूम से देखेंगे इस बालकोनी को, और ये जो बालकोनी है ये ड्राइंग रूम के साथ कनेक्टेड है। और बड़े ही स्पेशियस रूम साइजेस हैं इस फ्लोर में, ग्राउंड फ्लोर में। और इस तरफ से एंट्रेंस है। इस तरफ दोस्तों वाटर मोटर हर फ्लोर की अलग से लग पाएगी और इस तरफ इलेक्ट्रिसिटी मीटर लग पाएंगे। और काफ़ी वाइड स्टेयर्स हमें मिलती हैं। और एक फ्लोर पे दो ही फ्लैट्स हैं। हम इस तरफ के फ्लैट को देखने जा रहे हैं। मेन एंट्रेंस पे ऊपर की तरफ भी एक फिक्स विंडो है और एक साइड की तरफ भी फिक्स विंडो है। वायर मैश डोर के बाद हमें मिलता है मेन एंट्री डोर, जो कि फ्रेम डोर है, आपको नजर आ जाएगा। और एंटर करने के बाद आपको एक बड़ा ही स्पेशियस ड्राइंग रूम का हॉल मिलेगा लेफ्ट साइड की तरफ। साढ़े तेरह फीट बाई साढ़े तेरह फीट का साइज है अंदाजन इस ड्राइंग रूम एरिया का। फ्लोरिंग में डबल चार्ज वेट्रीफाइड टाइल्स लगाई गई हैं। छत के एरिया में पी ओ पी डिजाइनिंग वर्क है और आगे की तरफ बड़ी विंडोज हैं जिसके बीच में एक दरवाज़ा है जिसके थ्रू हम बालकोनी में जा सकते हैं। वो बालकोनी जो कि इस ड्राइंग रूम के साथ कनेक्टेड है, जिसको हमने बाहर से भी देखा था। और आप इस बालकोनी एरिया में आगे की तरफ ये जो फेंसिंग है, रेलिंग है, यहाँ पे थोड़ी सी मॉडिफिकेशन करा के एक एंट्रेंस इस तरफ से भी कर सकते हैं अपने घर की।
तो एक स्पेशियस ड्राइंग रूम के बाद हम आगे बढ़ेंगे घर में तो हमें डाइनिंग एरिया मिलेगा, लिविंग एरिया मिलेगा। ये भी बहुत स्पेशियस है, लगभग पंद्रह फीट बाय साढ़े पंद्रह फीट का साइज है। पीछे की वॉल पे ऑनर की तरफ से पीवीसी पैनलिंग वर्क किया गया है, designer P V C panelling work किया गया है। और इस तरफ एक बाथरूम है स्पेशियस, जो कि कॉमन एरिया में है और बेडरूम के साथ भी यूज हो जाएगा। लगभग साढ़े छः फीट बाय साढ़े आठ फीट का साइज है इस बाथरूम का। और बाथरूम में ग्लोसी टाइल्स सीलिंग की हाइट तक लगाई गई है, फ्लोरिंग में एंटी स्किड टाइल्स लगाई गई है। और जो सैनिटरी की फिटिंग है दोस्तों, आपको नजर आ जाएगा कि बिल्कुल ब्रांडेड है, सेरा कंपनी की और मॉडर्न डिजाइन की है। इस तरह से वेंटिलेशन हो पाएगी इस बाथरूम की, उसके लिए विंडोज दी गई है। और आगे की तरफ इस तरफ हमें एक स्पेशियस किचन मिलेगी इस घर में। लगभग साढ़े सात फीट बाय तेरह फीट का साइज है इस किचन का। तो एक स्पेशियस किचन हमें इस घर में मिल रही है। इस तरफ पार्टीशन भी किया गया है। और बेडरूम्स को देखेंगे तो सबसे पहले हमें एक बेडरूम आगे की तरफ मिलेगा। उस बेडरूम में जाने के लिए इस तरह से दरवाज़ा है और ये है आगे वाला एक बेडरूम, लगभग साढ़े बारह फीट बाय पंद्रह फीट का साइज है इस बेडरूम का। इस बेडरूम में इस तरफ हमें कपबोर्ड्स मिल रहे हैं और आगे की तरफ विंडोज मिल रही हैं और एक दरवाज़ा मिल रहा है जहां जहां से हम बालकोनी एरिया में जा सकते हैं। और इस तरफ से जा सकते हैं बाथरूम में, जो कि इस बेडरूम के साथ अटैच है। और इस बाथरूम का साइज है अंदाजन पाँच फीट बाय आठ फीट। इस बाथरूम में भी ग्लोसी टाइल्स सीलिंग की हाइट तक है। फ्लोरिंग में एंटी स्किड टाइल्स हैं। सैनिटरी की फिटिंग बिल्कुल ब्रांडेड है, मॉडर्न डिज़ाइन की है। वेंटिलेशन के लिए इस तरफ विंडोज़ हैं, डक्ट बनाई गई है प्रॉपर यहाँ पे वेंटिलेशन प्रोवाइड करने के लिए। तो ये था पहला बेडरूम। इसके बाद एक दरवाज़ा इस तरफ से है, ये है मास्टर बेडरूम इस घर का। लगभग साढ़े बारह फीट बाय चौदह फीट का साइज है इस मास्टर बेडरूम का।
और इस बेडरूम के कपबोर्ड्स और ड्रेसिंग टेबल अलग से इस एरिया में है। इस तरफ दोस्तों ड्रेसिंग टेबल है और इस तरफ है कपबोर्ड्स। और यहीं से एक और दरवाज़ा मिलेगा हमें जहां से हम अटैच बाथरूम में जा सकते हैं। और ये है बाथरूम इस बेडरूम के साथ। अंदाज़न साढ़े पाँच फीट बाय साढ़े आठ फीट का साइज़ है। और इस बाथरूम में भी ग्लोसी टाइल्स सीलिंग की हाइट तक लगाई गई है और फ्लोरिंग में एंटी स्किड टाइल्स लगाई गई है। सैनिटरी की फिटिंग ब्रांडेड आपको नजर आएगी इस बाथरूम में भी। और इस तरफ विंडोज़ है और एक दरवाज़ा है जहां से हम रियर वॉशिंग एरिया में जा सकते हैं। रियर वॉशिंग एरिया बहुत स्पेशियस है। हम दूसरे तरफ के तीसरे बेडरूम से चलते हैं तो वहां से मैं आपको रियर वॉशिंग एरिया भी दिखा देता हूं। तो ये है दोस्तों तीसरा बेडरूम जिसका साइज है अंदाजन साढ़े ग्यारह फीट बाय चौदह फीट। इस बेडरूम में इस तरफ कपबोर्ड्स हैं जिसके अंदर ड्रेसिंग टेबल भी बनाया गया है और इस तरफ विंडोज़ हैं वेंटिलेशन के लिए और एक दरवाज़ा भी है जहां से हम रियर वॉशिंग एरिया में जा सकते हैं। और जो रियर वॉशिंग एरिया है वो बहुत स्पेशियस है, लगभग साढ़े दस फीट बाय बत्तीस फीट का साइज है दोस्तों इस वॉशिंग एरिया का। और इस वॉशिंग एरिया में ही एक स्टोर भी ऑनर की तरफ से बनाया गया है इस तरफ। तो ये था दोस्तों स्टोर एरिया और ये रियर वॉशिंग एरिया काफ़ी स्पेशियस। तो ये दोस्तों आज की वीडियो का घर था। Spacious three B H K floors G plus three concept में बनाए गए, दस मरला के हैं और यूज्ड है, रीसेल में है। कुछ एरिया में आपको रिपेयर वर्क भी नजर आया होगा इस घर में। तो दोस्तों अभी इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है ये घर और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपसे जल्दी एक और बेहतरीन घर की वीडियो के साथ मिलूंगा। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। धन्यवाद।